नमस्का जीजी विशा चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है आप से सुन रहे हैं उसका नाम है जामिशा जेरी आज में लेकर आई हूँ मिरर वर्क के हिंदी संस्करण का चोधवा दिन इसके बाकी के सारे वेडियो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे और अबर आई बटन भी मिल जाएंगी तो शुरू करते हैं आज का हमारा 14th day of मिरर वर्क स्वैम को प्रेम करना आपके दूसरे सब्दा की समिक्षा आज आप मेरे वर्क में अपने प्रगती की समिक्षा करेंगे और जीवन यात्रा में स्वैम को अधिक समय और प्रोचाहन देना सीखेंगे मुझे आप सब पर कितना गर्व हो रहा है मेरे प्रियोजनों यहां हम अपने दूसरे सब्दा के अंतर तक पहुँच गए हैं और वहां आप अपने दोस्त के सामने अपने आईनी के सामने खड़े होकर हर दिन नए तरीके सीख रहे हैं और उनका भ्यास कर रहे हैं जिनके सहच महसूस कर सकते हैं कोई बात नहीं मैं आपसे कहूंगी कि जब आप प्रति दिन नए अभ्यास अरम करते हैं तो ध्यारे से काम लें बदलाव मुश्किल हो सकता है और आसान भी हो सकता है याद रखी कि ये खुद को प्रेम करने और स्विक्रिती प्रदान करने की यात् रहा है और अपने समस्त प्रयासों को स्विकार करें आप पहले ही इतना गुश्पराप्त कर जुके हैं आपने देखा है कि कैसे आपका आईना आपकी कही बातों और आपके लिए काम के प्रति आपको और अथिक जागरुक करने में मदद करता है आप उन चीजों को जाने देना सीख रहे हैं जो आपके लिए अच्छी नहीं है आप अपनी सेल्फ टॉक के प्रति अथिक जागरुक हो रहे हैं आप अपने कही शब्दों को ध्यान से सुनकर उन्हें सक्रात्मक एफिमिशन्स में बदलना सीख रहे हैं जो आपके प्रयासों और बदलाव के लिए प्रतिबधता की प्रशंसा करेगा ये सब आपके लिए बहुत अच्छा है आपका भीतरी बच्चा पिछले दो सप्ताओं में अभ्यासों का विशे था और आपने बहादुरी से दोनों का सामना किया खुद की एक पड़ी सी जैकार करी आपने भीतर के बच्चे को अपना परिचे दिया और अब आप समझने लगे हैं कि नन्ना साजीव क्या महसूस करता है आपको इस बच्चे को अपनी बाहूं में लेकर ये समझाने का समय भी मिल रहा है वो कितना सुरक्षित है और आप उसे कितना प्रेम करते हैं मुझे आप पर बहुत कर्व है कि आपने नरूणी विचारों और धारनाओं को प्रती विम्बित करता है आप अपने शरीर के संदेशों पर ध्यान देने लगे हैं आप अपने शरीर को वो प्रेम भरा पोशन देने लगे हैं जिसकी उसे आप शक्ता है उत्सह वर्धक विचार और सकरात्मक एफिमिशंस आप यह भी देख रहे हैं कि आप कितना अच्छा मैसूस कर रहे हैं जब आप अपनी सच्छी भावनाइं व्यक्त करते हैं भले ही वैं नकरात्मक हो आपको स्मेहनत के लिए और उनना भ्यास्तों के लिए भी स्वैम को बधाई देनी चाहिए जो आप दूसरों के प्रति अपनी क्रो दिखा है आप स्वैम अपना डर नहीं है डर सिर्फ आपके मन के एक कमजोरी है आपके पास हमेशा प्रेम और डर के बीच एक विकल्प रहता है आपने इस सब्ताह मेरे एक पसंदिदा सिधान्त का भ्यास भी किया है आप जैसे अपने दिन के शुरुआत करते हैं अक्सर पैसे ही अपना जीवन भी जीते हैं मुझे यह जानकर बहुत खुशी हो रही है कि आप अपने दिन की शुरुआत प्रेम भरे विचारों के साथ करने का प्यास कर रहे हैं यह आपके दिन के बागी समय के लिए एक सकरात्मक टोन सेट करता है आपने देखा कि सिर्फ 14 दिन आएए अफ़र्म करें मैं यहां हूँ दुनिया यह मिरर वर्क मुझे जो भी अद्वत चीज़ां सिखा रहा है उसके प्रती खुला हुआ और ग्रहनशील हूँ आपका छोदमे दिन का मिरर वर्क अभ्यास अपने बच्पन के समय कि उस तस्वीर को निकालें जब आप सच में खुश थें शायद आपके पास आपके जनम दिन की पार्टी में लिग हुई कोई तस्वीर होगी या तब की जब आप अपने दोस्तों के साथ कुछ कर रहे थे या अपनी पसंद की किसी जगह पर गए थे दूसरा इस तस्वीर को अपने बात्रूम के आइने पर जिपका दे या जिस आइने पे आप प्रक्टिस करते हैं वहां जिपका दे तीसरा उस तस्वीर के जिवन्त और खुश बच्चे से बात करें उस बच्चे को बताएं कि आपका फिर से वैसा ही महसूस करने का कितना मन होता है अपने भीतर के बच्चे से अपनी वास्त्विक भावनाओं की और जो बात आपको रोक रही है उसकी चर्चा करे चौथा अपने आप से ये affirmations कहे मैं अपने सारे डर बाहर निकालने को तेयार हूँ पाच्वा इन affirmations को दस बार दोहराएं शक्ति आपके अंदर है आपका चोदमे दिन का दैन के अभ्यास पहला अपनी दैन की निकाले और साथमे दिन के पहले अभ्यास वाला प्रस्थ खोले दूसरा उन भावनाओं और टिपणियों को पढ़ें जो आपने उस दिन के मिरल वर्क के बाद लिखी थी तीसरा एक नए प्रस्थ पर आज की मिरल वर्क के दूसरे सब्ता के बाद की भावनाएं और टिपणियां लिखें क्या अब आपको भ्यास असान लगने लगे हैं क्या अब आएने में देखने में अधिक सहज महसूस करने लगे हैं चौथा लिखें कि आपको कहां सबसे अधिक सफलता मिल रही है लिखें कि कहां आपको सबसे अधिक मुश्किल हो रही है पाचवा उन चीजों में आपकी मद्द करने के लिए एक नया मेरक वर्क अभ्यास और अफ़मिशन तयार करें जहां आपको रुकावट महसूस हो रही है छोदमे दिन के लिए आपका हाट थाट मैं अपनी भवता देखना चाहता हूं अपने मन से और अपनी जीवन से प्रदेखनक रात्मक खानी कारक तरावना विचार और सोच दूर करने का चुनाव करें अब किसी भी प्रकार के हानी कारक विचार या बातचित को ना सुने न उसका हिस्सा बने आज आपको कोई नुक्सान नहीं पहुँचा सकता क्योंकि आप चोट खाने में विश्वास करने से मना कर रहे हैं आप हानी कारक भावनाओं में लिप्त होने से मना कर रहे हैं चाहे वे कितनी भी उचित प्रतीत हो रही हूं आप हर उस चीज से उपर उठ रहे हैं जो आपको नारास्त या भईभीत करने की कोशिश करती है हानिकार के विचारों का आपके उपर कोई प्रभाव नहीं हो रहा है आप सिर्फ वो कह रही हैं और सोच रही हैं जो आप अपनी जीवन में चाहते हैं आपके लिए जो भी करना आवश्यक है उसके लिए आप स्वयम ही प्रयाप्त है आप उस शक्ती के साथ एक आकार हैं जिसने आपको बनाया है आप सुरक्षित हैं आपकी दुनिया में सब कुछ ठीक है आपका छोद में दिन का वाडिटेशन अपनी शक्ती को महसूस कीजिए इस नए दिन का खुली बाहों और प्रेम के साथ स्वयागत करें अपनी शक्ती को महसूस करें अपनी सास की शक्ती को महसूस करें अपनी आवास की शक्ती को महसूस करें अपनी प्रेम की शक्ती को महसूस करें अपनी शमा शीलता को महसूस करें अपनी बदलने की इच्छा को महसूस करें आप सुन्दर है आप एक दिव्य भव्य जीव है आप सब अच्छी जीजों की अधिकारी है कुछ नहीं सब अच्छी चीजों के अपनी शक्ती को महसूस करें और उसके साथ शान्ती से रहें क्योंकि आप सुरक्षित हैं और ये था चोद्वी दिन का मेरे रवर कप्यास मुझे उमीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी कुछ भी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और हमीशा की तरह एक बात कि अच्छी चीज़े अपने चाने वार को साथ जरूर शेयर की चाहिए तो शेयर कर दीजेगा क्योंकि इन चीज़ों की बहुत ज़रूरत है इसकी प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी शेयर कर दीजेगा और मुझा यहां तक सुनने के लिए आपका बहुत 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 ज़्यादा शुक्रिया